नमस्कार दोस्तों, स्वागत है Shomu's Biology की और एक video में। और इस video में बात करेंगे Shelcal 500 milligram tablet के बारे में। Shelcal 500 क्या है, Shelcal 500 tablet क्यों दिया जाता है, कब दिया जाता है, Shelcal 500 side effects क्या है, कॉशन क्या है, यूजेस क्या है, ये सारे के सारे क्वेश्चन के जवाब मिलेगा इस पर्टिकुलर video में, तो video को अंत तक जरूर देखना। Shelcal 500 दो प्रकार के मेडिसिन से बना हुआ होता है, एक तो calcium और दूसरा vitamin d3। दोनों चीज एक साथ होता है। calcium और vitamin d3 का सप्लीमेंट है Shelcal 500, जहां पर 500 मिलीग्राम होता है यहां पर the calcium and 250 IU यहां पर जो होता है वो vitamin d3। अब बात कर लेते हैं कि यहां पर calcium और vitamin d3 को एक साथ क्यों रखा गया है और ये Shelcal 500 का यूजेज क्या है। देखो, Shelcal 500 एक ऐसा मेडिकेशन है जो बोन हेल्थ को सपोर्ट करने के लिए दिया जाता है। मतलब हमारे बॉडी में जितना भी हड्डियां हैं, वो हड्डियां बन, जो बोन्स हड्डियां, वो बनता है calcium से और फास्फोरस से। दोनों ही प्रकार के मिनरल्स चाहिए होता है, calcium एक फास्फोरस, ये दोनों मिलकर जो है बोन का स्ट्रक्चर बनाता है। और बोन के अंदर जो हिस्सा, अंदर का जो हिस्सा, जो बोन मैरो, वो जो हिस्सा है वहाँ बहुत इंपॉर्टेंट होता है क्योंकि वहाँ पर ब्लड सेल्स तैयार होता है। तो बोन तो स्ट्रक्चरल सपोर्ट प्रोवाइड करता भी है, उसके साथ साथ वो ब्लड सेल्स जनरेट करने में भी मदद करता है। अब देखो, बोन ठीक ठाक होना बहुत इंपॉर्टेंट होता है। जनरली आमतौर पे जो मेल्स हैं, ओके, मेल्स में मतलब आदमियों में बोन्स तो नॉर्मली रहता है, विथ एजिंग धीरे धीरे जो बोन का जो calcium है वो डिप्लीट होने लगता है, वो कम होने लगता है, तो बोन वीक होने लगता है। वो नेचुरल प्रोसेस है, वो आदमी औरत दोनों में ही होता है। मगर औरत में ज़्यादा मात्रा में calcium डिप्लीशन होता है मेनोपॉजल एज के बाद। तो पोस्ट मेनोपॉज उन लोगों, उन औरत में बहुत ज़्यादा calcium बोन से जो है डिप्लीट होने लगता है और तब calcium की सप्लाई देना बहुत इंपॉर्टेंट होता है। अगर पोस्ट मेनोपॉजल टाइम पे ठीक ठाक अमाउंट में calcium सप्लाई बॉडी में ना हो तो बोन बहुत वीक हो जाता है, और बोन बहुत ज़्यादा वीक होने के कारण बॉडी वेट अगर ज़्यादा हो तो उसको सपोर्ट नहीं कर पाता। इसके कारण बोन्स में, जॉइंट्स में अलग अलग जगह पे पेन होना, दर्द होना, ये सारे के सारे बीमारी आप देखोगे हर घर में, हर घर में दो तीन जो भी औरतें हैं पोस्ट मेनोपॉजल या फिर नियर मेनोपॉजल एज में, ये प्रॉब्लम से वो लोग गुजर रहे हैं, क्योंकि फूड में से ये calcium लेना होता है। calcium का सोर्स क्या है? calcium का सोर्स है खाना। खाने में से ही calcium मिलता है हमें। कौन कौन सा खाना? दूध, अंडा, ग्रीन वेजिटेबल्स, दाल, ये सारा बहुत बहुत महत्वपूर्ण खाना होता है जिसमें, और सी फूड्स जो मछली वगैरह, ये सारे में बहुत बहुत अमाउंट में calcium मौजूद होता है। तो खाने में से ही calcium चाहिए हमें, और हम जंक फूड खाते हैं, फास्ट फूड खाते हैं, तो अच्छे फूड तो हम खाते नहीं है कि calcium की सप्लाई बॉडी में नॉर्मली बरकरार रहे। तो उसके कारण क्या हो जाएगा, विथ विथ एज, जो एजिंग के साथ बढ़ेगा आदमी और औरत दोनों में ही calcium का ये जो डिप्लीशन है, ये ये इसको ठीक करने के लिए बाहर से हमें ये सारे खाना खाना पड़े। वो खाना अगर हम ठीक से नहीं ले पाते हैं, और खाने के साथ साथ देखो दो चीज़ होता है, एक तो एक खाना खा रहे हैं हम, मान लो आप दूध पी रहे हो, आप अंडे खा रहे हो, आप ग्रीन वेजिटेबल्स ले रहे हो, फिर भी calcium आपके बॉडी में ठीक ठाक से नहीं आ पा रहा है। उसका क्या कारण है? उसका कारण हो सकता है vitamin d3। अब vitamin d3 एक फैसिलिटेटर है calcium इनटेक करने के लिए। मतलब आप खाना तो खा लोगे जिसमें calcium है, चलो मानते हैं आप, आप इनफ खाना खाते हो जिसमें calcium है, मगर वो जाएगा आपके इंटेस्टाइन में। आफ्टर डाइजेशन क्या होगा, उसको एब्जॉर्ब करना है बॉडी को, तो बॉडी को calcium एब्जॉर्ब करने के लिए vitamin d3 चाहिए। Without D three calcium absorption ठीक से नहीं होगा। किसी किसी इंसान में अगर किडनी का प्रॉब्लम है तो उनमें भी calcium एब्जॉर्प्शन ठीक से नहीं होता है, तो उनको अगर छोड़ भी दे, मगर नॉर्मल इंसान में भी calcium को एब्जॉर्ब करने के लिए vitamin d3 की मौजूदगी बहुत इंपॉर्टेंट है भाई। तो vitamin d3 अगर शरीर में कम है तो ऑटोमेटिकली calcium आप लो भी, लो भी लेंगे ज़्यादा मात्रा में तो भी वो एब्जॉर्ब नहीं होगा, वो बॉडी से निकल जाएगा ऐसे ही, राइट। तो वहाँ पे एक प्रॉब्लम है। तो इसी के कारण जब भी calcium दिया जाता है बॉडी में, shelcal tablet, उसके साथ vitamin d3 का होना भी ज़रूरी होता है। इसी कारण शेलकैल में ये दोनों ही मौजूद है, calcium में, calcium भी है, उसके साथ साथ vitamin d3 दोनों ही एक साथ मौजूद होता है, जिससे कि ना तो आपको calcium की सप्लाई मिले, उसके साथ साथ vitamin d3 मिले, जिससे आपका calcium एब्जॉर्प्शन अच्छा हो। तो ऐसा नहीं कि विटामिन मतलब शेलकैल आप ले रहे हो, बाहर से आप calcium ले रहे हो खाने के साथ साथ, ऐसा नहीं कि खाना मत नहीं लेना है, खाना भी खाना है, और ऐसा खाना जहाँ पे calcium रिच फूड हो वो खाना है आपको। उसके साथ साथ आप शेलकैल लो क्योंकि उसमें vitamin d3 है, तो आपका एब्जॉर्प्शन ऑफ calcium बॉडी में बढ़ जाएगा। उसके कारण क्या होगा, जो बोन की जो हेल्थ है, हड्डियों का जो हेल्थ है, वो धीरे धीरे डीके हो रहा था, वो धीरे धीरे स्ट्रॉन्ग ठीक ठाक मेंटेनेंस फेज में रहेगा और ज़्यादा देर तक आपकी बोन्स जो है स्ट्रॉन्ग रहेंगे। यही कारण होता है। कुछ कुछ लोगों में ये जो बोन इतना वीक हो जाता है कि बहुत छोटे मोटे प्रेशर स्ट्रेन में ही वो टूट जाता है, जिसको हम ऑस्टियोपोरोसिस बोलते हैं। अब, अब नॉर्मली बोन के अंदर जो स्ट्रक्चर है ना, calcium डिप्लीट होने के कारण ऐसे ऐसे छोटे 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 छेद जैसे हो जा, जाना, मतलब हॉलो हो जाता है बोन। तो ऑस्टियोपोरोसिस में यही होता है कि बोन इतना वीक हो जाता है कि उसको, उस, वो उसका ब्रेक हो जाना, उसका तो टूट जाना बहुत कॉमन हो जाता है। तो वहाँ पे एक प्रॉब्लम होता है। तो इसके कारण इसको प्रिवेंट करने के लिए आपको shelcal tablet लेना होगा एज ए सप्लीमेंट, बाहर से आपको लेना होता है। दिन में एक टैबलेट या फिर कभी कभार दो टैबलेट। नॉर्मली, नॉर्मल इंसान को एक ही टैबलेट दिया जाता है। प्रेग्नेंट वुमन में भी ये बहुत इंपॉर्टेंट होता है कि वो calcium की सप्लाई बॉडी में मौजूदगी ज़्यादा रखें, तो उनमें ज़्यादातर केसेस में देखा गया कि दिन में दो टैबलेट्स भी दिया जाता है। Otherwise one tablet a day is good to go. अब उसके अलावा ये shelcal tablet और कुछ काम में भी मदद करता है, जैसे कि मैंने आपको बताया कि किडनी की कोई किसी को अगर बीमारी होता है उसके कारण भी डिप्लीशन होता है बॉडी में vitamin d3 की, तो वहाँ पे भी shelcal tablet मदद करता है। तो shelcal tablet ना तो सिर्फ calcium को रिस्टोर करता है बॉडी में, बट vitamin d3 को भी रिस्टोर करता है जो किडनी डिजीज में कम होता है। shelcal tablet और भी आपको मदद कर सकता है, किसी को अगर पैनक्रिएटाइटिस हुआ है, पैनक्रिएटाइटिस मतलब पैनक्रियास का इन्फ्लेमेशन हो जाना, हमारे शरीर के अंदर एक ग्लैंड पैनक्रियास, उसका इन्फ्लेमेशन हो जाना, जो लीवर के पीछ हिस्से ऐसे कनेक्टेड रहता है, तो वो पैनक्रियास का इन्फ्लेमेशन, उसका बीमारी पैनक्रियाटाइटिस, वहाँ पे भी अगर calcium और vitamin d3 ठीक से लिया गया तो उसमें भी मदद मिलता है। तो शेलकैल ऐसा नहीं है कि सिर्फ एक सप्लीमेंट है, बाहर से सिर्फ लेना है एज ए विटामिन टैबलेट, नहीं। जनरल विटामिन टैबलेट के रूप में शेलकैल को आपको नहीं देखना चाहिए, आपको इस टैबलेट को देखना चाहिए calcium supplement जो बॉडी में बहुत ही इंपॉर्टेंट है, बहुत ही महत्वपूर्ण है, उसके कारण आपको इसको देखना चाहिए, तो जाके आपको समझ आएगा कि इसकी इंपॉर्टेंस क्या है। और ये मेडिकेशन बहुत अच्छा तरीके से काम आता है। इनफैक्ट बहुत से लोगों में जिनमें डाइजेशन का इशू आता है, मतलब हार्ट बर्न का इशू आता है, एसिडिटी का इशू आता है, रिलेटेड टू पैनक्रियाटाइटिस भी रहता है, उनमें ये shelcal tablet वो इश्यूज को रिड्यूस करने में भी मदद करता है। तो Shelcal tablet is not only just a chemical calcium supplement, ये calcium और vitamin d3 supplement तो है ही, उसके साथ साथ अलग अलग कुछ और बीमारियां में भी आ, मदद करता है। ये Shelcal 500 टैबलेट्स की साइड इफेक्ट्स क्या होता है? Shelcal 500 tablet के side effect related to gastrointestinal side effect होता है, जैसे कि स्टमक में पेन हो सकता है, यहाँ पर उसके related to nausea, vomiting, constipation भी उसके साथ रह सकता है, और related to that muscle cramp होना, बोन पेन होना, हड्डियों में दर्द होने लगना, ये ऐसा कुछ कुछ ये सिम्टम्स होता है, ऐसा कुछ सेकेंडरी इफेक्ट्स होता है। अगर ज़्यादा मात्रा में शेलकैल लिया गया, अगर ज़्यादा मात्रा में calcium लिया गया जो बॉडी एकोमोडेट नहीं कर पा रहा है, या फिर कुछ कुछ टाइम पे अगर ज़्यादा मात्रा में calcium लिया गया बट vitamin d3 का मात्रा कम है बॉडी में, तो उसका एब्जॉर्प्शन कम होना, इसके कारण यूरिन में ज़्यादा मात्रा में calcium बाहर निकलेगा, क्योंकि calcium अगर ज़्यादा मात्रा में लिया गया है और एब्जॉर्ब नहीं हुआ बॉडी में तो यूरिन के जरिए बाहर निकलता है, तो वहाँ पे यूरिन में ज़्यादा calcium होना भी एक साइड इफेक्ट कहलाता है। But apart from this side effects, बहुत सी ज़्यादा, बहुत ज़्यादा जगह पर, बहुत ज़्यादा डिजीज़ में ये calcium supplement, vitamin D three supplement काम आता है, vitamin d3 deficiency में, calcium डेफिशिएंसीज में, और बढ़ती हुई उम्र के साथ साथ एक सप्लीमेंट के तौर पे जो calcium और vitamin d3 provide करता है बॉडी को, उसको प्रोवाइड करने के लिए बहुत इंपॉर्टेंट होता है। क्योंकि और एक चीज़ मैं आपको बता दूं, जो calcium है बॉडी में calcium की रिक्वायरमेंट सिर्फ और सिर्फ बोन डेवलपमेंट के लिए ही नहीं होता है। Calcium का requirement as a signalling component भी होता है। बॉडी में सेल सिग्नलिंग होता है, अलग अलग कोशिकाएं उसके बीच के कॉन्टैक्ट होता है, सेल सिग्नलिंग, और सिग्नलिंग बहुत इंपॉर्टेंट होता है बॉडी के नॉर्मल फंक्शनिंग को कंटिन्यू करने के लिए। इसी के कारण बॉडी की अलग अलग टिश्यूज, जैसे कि हार्ट टिश्यू हो गया, मसल्स हो गया, नर्व हो गया, ये सारे के सारे जो टाइप ऑफ टिश्यूज है, ये सारे टिश्यूज calcium के ऊपर डिपेंडेंट है सिग्नलिंग प्रोसेस को कोऑर्डिनेट करने के लिए। जैसे कि हम बात कर रहे हैं, जैसे कि हाथ पैर ऐसे ऐसे चेंज कर रहे हैं और जो सिग्नलिंग नर्व इंपल्स जा रहा है, ये सारे के सारे चीज़ें कंट्रोल करने के लिए calcium का बहुत महत्वपूर्ण भूमिका है। तो सिर्फ और सिर्फ बोन डेवलपमेंट के लिए calcium चाहिए ऐसा नहीं है।
Calcium का requirement heart tissues, muscles, skeletal muscles और उसके साथ साथ नर्व टिश्यूज़ को हर वक्त पड़ता है। इसी के कारण calcium सप्लाई बॉडी में नॉर्मल रहना बहुत इंपॉर्टेंट है। तो आप चेक करें कि आपके बॉडी में calcium की मात्रा नॉर्मल है या नहीं। अगर नहीं है तो आपको ये टैबलेट लेना चाहिए विद vitamin d3 जो इसके साथ ही आता है। उसके साथ साथ आपका जो है ओवरऑल हेल्थ और ग्रोथ प्रॉपर नजर आएगा। So that's all about Shelcal 500 milligram tablet in Hindi. अगर video अच्छा लगे तो video को लाइक करना, video को शेयर करना अपने दोस्तों के साथ, कलीग के साथ, और सब्सक्राइब करना इस चैनल को ताकि आपको फ्यूचर में भी ऐसे video मिलता रहे। Thank you, bye.